ये सवाल है, देख लीजिए प्रश्नों का उत्तर। पहला क्वेश्चन है, कितने कनमा बराबर एक धूर, तो और एक धूर में दशमलव के बाद कितना कनवा होता है, इस तरह से सवाल है, इसको जानेंगे। और दूसरा, एक काठा सत्ताईस फुट लंबाई है या चौड़ाई, तो अगला कितना होगा चौड़ाई लंबाई, इसमें पूछा गया है। और तीसरा सवाल, साठ डिसमिल कितना होता है। और चौथा सवाल, निज का मतलब क्या है। और पांचवा सवाल, ग्यारह गुंठा कितने बाई कितना होता है, इसको जानेंगे। हम सबसे पहले देख लेते हैं पहला सवाल कि पहला सवाल हमने कितने कनमा बराबर एक धूर, इसको देख लेते हैं। लिख लीजिए पहला सवाल। तो यहाँ पर एक धूर, एक धूर बराबर होता है अड़सठ दशमलव जीरो सिक्स टू फाइव वर्ग फुट, वर्ग फुट होता है। इतना होता है एक धूर बराबर। और एक कनवा, एक कनवा लिख लीजिए, एक कनवा बराबर एक बटे सोलह धूर होता है, इतना। ये देख लीजिए, इस प्रकार से होगा। यहाँ पर यदि एक कनवा का वर्ग फीट निकालेंगे तो आप जो है अड़सठ दशमलव जीरो सिक्स टू फाइव बटे में कर दीजिए सोलह, तो एक कनवा बराबर आंसर आता है four point two five three nine zero. इस तरह से दशमलव के बाद और भी है, इतना वर्ग फुट होगा, इतना वर्ग फुट। इस तरह से, इस तरह से एक बटे सोलह धुर, एक कनवा बराबर एक बटे सोलह धुर, ये नेपाल में भी होता है। तो इस तरह से कनवा निकालते हैं। तो आप लग्गी से धूर निकालिए, इसके बाद कनवा को देख लीजिए। और इसमें जो है कानी भी होता है, लेकिन कानी का वीडियो बन चुका है, उसको देख लीजिएगा। तभी दशमलव के बाद जीरो दस, ए, दशमलव जीरो सिक्स टू फाइव कितना कनवा, तो यहाँ पर ये कनवा बहुत कम है, पॉइंट के बाद बहुत कम है, ये तो ऐसा ही वर्ग फीट में है। फिर ये एक कनवा भी नहीं है, बहुत मामूली सा है। देख लीजिए zero point zero six two five, इसको आप भाग कर देंगे फोर पॉइंट एक कनवा निकालना है, ये दशमलव के बाद कितने, कितना कनवा, तो चार दशमलव दो पाँच तीन नौ से भाग कर दीजिए, दो पाँच तीन नौ से, तो बराबर होगा ये जीरो दशमलव जीरो एक चार एक चार तीन पाँच कनवा। ये बहुत ही छोटा है, इसलिए इसको जो है आप दशमलव के बाद एक कनवा भी नहीं होगा, तो इस तरह से निकालना चाहेंगे तो निकाल लीजिएगा। देख लीजिए यहाँ पर एक कनवा बराबर एक बटे सोलह धुर। जैसे हम जानते हैं कि एक डिसमिल, एक डिसमिल बराबर जानते हैं एक बटे सौ एकड़ होता है, एक बटे सौ एकड़। यदि डिसमिल का वर्ग फीट में निकालेंगे तो एक डिसमिल बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ बटे सौ करेंगे तो बराबर एक डिसमिल का मान चार सौ पैंतीस दशमलव छः स्क्वायर फुट निकलता है। इस प्रकार से निकाला गया है यहाँ। यहाँ इसी तरह से एक कनवा बराबर जो है एक बटे सोलह धुर होता है, यानी कि एक धुर में सोलह कनवा, इस तरह से आप निकाल सकते हैं। और अगला सवाल, दूसरा सवाल, एक काठा जमीन का लंबाई चौड़ाई कितना होगा? तो देख लीजिए ये तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फुट होता है काठा में। इसको सत्ताईस से भाग कर दीजिए तो ये बराबर होगा, सत्ताईस से भाग करने पर ये पचास दशमलव चार एक छः फुट होगा, इतना लंबाई होगा आपका। इस तरह से प्लॉट है एक काठा, ये देखिए तो सत्ताईस फुट का चौड़ाई है, तब पचास दशमलव चार एक फुट जो है ये लंबाई ले लीजिए, ये होगा आपका। और, और पांचवा सवाल देख लीजिए, पांचवा सवाल, ग्यारह गुंठा कितने बाई कितना होगा? ग्यारह गुंठा, तो यहाँ पर जानते हैं एक गुंठा, एक गुंठा बराबर एक हजार एट्टी नाइन वर्ग फुट होता है, वर्ग फुट। अब इसको ग्यारह से गुणा कर दीजिए तो ये बराबर होगा ये ग्यारह हजार नौ सौ सेवेंटी नाइन स्क्वायर फुट होगा। ये देख लीजिए, तो इसका लंबाई चौड़ाई निकालना चाहेंगे तो इसको सौ से भाग कर दीजिए। यदि ये देख लीजिए इस प्रकार से सौ फुट इसका चौड़ाई लेते हैं तो लंबाई होगा एक सौ उन्नीस दशमलव सात नौ फुट। इस प्रकार से लंबाई चौड़ाई निकालना इजी है, इस तरह का सवाल पूछते हैं। और एक गुंठा का एक हज़ार एट्टी नाइन वर्ग फुट होता है, तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए।